गुट बॉर्णिंग एवरिवन अपना आज डी एम इस्मित द्वारा पर्ति-पार्थि चिद्दान इस्तिति के बारे में पढ़ेंगे मैं डॉक्टर एचेन मोरिय गवर्मेंट पीजी कोलेज का रड़ा एसोशेट प्रोपेशर जोग्रफि में हूँ और मैं उद्धोविक भूहल के बारे में आज आपको डी एम इस्मित द्वारा पर्ति-पार्थि चिद्धान के बारे में बताऊंगा इसमें अपने ये पढ़ेंगे की ड्य एम इस्मित ने राष्ट्रोन की विचारदारा को लाप के शिबांत के अस्तित्वे के आधार पर आगे विक्शित किय प्राप्त लाब और प्राइस भी सभी जगूं से समान ही प्राप्त वस्तु होती है और खर्च कोस्ट को लंब बत आधार पर दर्शाए गया है इसमें और जबकि दूरी को छेत्रिय इस्तिती के आधार पर ए, सी रेखा तुवारा एक छेत्र में होने वाले प्रती इकाई और तीसरा नाम इसे ओस्त वक्र रेखा भी कहा जा सकता है डाइग्राम के मादियम से अपन देखते हैं कि इसके अंतरगते और मुले इस्तित होने पर उद्धयोग इस्तिती से लाब और हानी आरसी रेले पर अधारित है और इसमें अमे मार्जिनल ए सिमानत लाब और दूसरा है अम बी और ओ है ऑप्टिमम लाब की रेखा और लागत है जो सीधी रेखा है और लागत रुप्यों को दिखाई गई है और आड़े देखा इसमें M A O B इसकी दूरी है इसमें दिखाई गई है चित्र में न्यून्तम इकाई लागत को बिंदू O दुआरा प्रकट किया गया है और इस उसत वकर रेखा में M A और M B के बीच वाला जो चित्र उसत खर्च और प्राप्त लाब को समान करता है और दर्शाय गया है मुल्य वकर रेखा प्राइस कार उसत खर्च रेखा के भी इसका अंतर लाव यहानी को दर्शाता है यदि लाब मुल्य से उसत खर्च अधिक है अतार तो उसत खर्च मुल्य रेखा से उपर बनती है तो ऐसी दसा में हानी होगी क्योंतु यदि उस द्योग उसत खर्च लागत रेखा मुल्ले रेखा से नीचे यानि आधार की ओर बनती है तो ऐसी इस्तिति में लाब ही होगा इस आरेक के मादम से अपन समझा सकते हैं आगे देखते हैं कि अपन इसके अंतरगते इस्मित ने बताया कि मुल्ले रेखा के नीचे लागत रेखा कोष्ट कर औरने की दिसा में लाब मिलता है और प्रंतु साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि N, O, B, K, M, B के आगे लाब सिमान की सिमा समाप्त हो जाती है इस चेतर से पर उद्धोग इस्ताफित करने से हानी होगी इस चेतर पर उद्धोग इस्ताफित करने से हानी होगी इस्मित के अनुसार सर्वदिक लाब और इस्तल पर कमाया जा सकता है जो अपने इस दाइग्राम में देख सकते हैं लाब जहां पर लिखा हुआ है वास्तों में लागत कोस्ट और मुनले मांग एक स्थान से दूसरे स्थान पर उपर से नीचे की और होते रहते हैं और इसी आदार पर उन्होंने दूसरी स्थितिका वंडन किया जो अपन इस ट्राइग्राम में अपन देख सकते हैं लागत रुपे एम ए उन्होंने एम ए बी वन और ओ और एम बी की दूरी इस्तापी बक्र के मद्यम से संदया और ओसत लागत रेखा उपर की ओर है लाब मद्यवाले स्थान पर है हानू हानी एम बी और एम ए के भारी भाग में है चित्र में दर्शाय गया की परिवर्टित मुले एवं ओसत लागतों के स्थिति में मांग उद्योग इस्थिति एम लाब हानी आर्सी रिले पे आधारित है चित्र के अनुसार पी के दोनों और मुले प्राइस के कम हो जाने से कार खाने में बढ़ती दूरी के साथ ही मांग गढ़ती है और चित्र को रिले ने इसी आधार पिर बड़ा लाबदाएक बताया यह ने केवल लाब हो का सिमानती सित्र करता है जबकि एम ए और एम बी अपीतु को इस्थल दूरा न्यूंतम लागत इस्थिति लिस्ट कोश्ट लोकेशन भी प्रकट करता है इसके प्रकट हपन देखते हैं और उनके साथ साथ सबसे अधिक मांग बीबी रसाता है बीबी से ए ए बड़ी है इसलिए अधिक तम लाब की सित्थि ओही न्यूंतम लागत है इसमित ने बताया कि इन दोनों बिंदू पर काथान की सित्थि कदाचित आकस्मिकी होगी और सामने नहीं उप्रुक्त चित्तर से इस्थित करता है कि लागत और मुले रेखा के अधिक तेज जाल वाली होने पर एम ए और एम बी के मद्दे की बीज की दूरी छोटी होगी जो ये इसको परकट करती है कि जहां पर कहीं भी लागत और मुले में चेत्री अंतर अधिक होगा ऐसे चेत्र में लाब प्रियाबत कम ही होगा लाब की मातरा कम होगी ये अनुमानते रहता है कि विनिर्वान प्रियाब में यदि पदात के मिले में सुधार कर दिया जाए और उसे अधिक कुसल बना दिया जाए जैसे कम्प्यूटर ऐसी दसा में एक चेत्र क्या पुरा देश ही लाब के विशिमान चेत्र अंतरगत आ सकता है डाइग्राम तीसरे के आधार पर अपन बता सकते हैं कि ओसत लागत रेखा उपर की ओर नई मुले रेखा बीच में और मुले रेखा आधार अस्तल के उपर लागत रुपयों में देखते हैं कि म, A, 1, म, A, O, दूरी, M, B और M, B, 1 मुले परिवर्तन और लाब आर्सी रुले के अनुज़ार इसमें अपन को दिखाया गया है ऐसी तीसरी स्तिती का उणन करते हिए इसमें बताया कि मुले लागत परिवर्तन या कर या आधी में परिवर्तन के कारण इस्तिती धनात्मक पोजिटिव धनात्मक नेगेटिव होना ही भी हो सकती है दोनों हो सकती है इसके इंतरगत नेगेटिव हो सकती है और पोजिटिव भी हो सकती है एक कारखा ने मुल्य प्राइस बढ़ा दिया जिसे लाब बढ़कर A में और B के इस्तान पर A में 1 और N B 1 जितना छेतर हो गया पोसत लागत कोष्ट में भी कमी होने के कारण प्रबंद में सुवार या कच्छे माल के मुल्य में कमी होना या करके अथवा खुछ से प्रोसाई तराशी मिलता है करण वकर चोथे का अनुसार अपने देखते हैं कि इसके अंतरगते ओसत लागत में परिवर्थन और लाब आर्शी जिले के अनुसार है जैसे लागत M.A.1, M.A. दूरियो, M.B. M.B.1 के माददे हम से देखते हैं कि लाब भी इसके स्थान पर ही मिलेगा ठीक इसके विप्रिते मुले में कमी और ओसत उत्पाजन लागत में बर्दी के फिल सुरुप लाब का चेतर कम हो जाएगा यहां तक कि उसे हानी भी हो सकती है इसलिए अपर देख के हैं कि D.A.M. इसमित द्वारा उद्वगों के परतिफात सिदान पर बताया कि लाब की इस्तिती कांपी होगी कहां कौन से उद्वग को इस्तापित करने से होगी आनी का होगी लाब का होगा यह इस जो डाइग्राम है इनके मात्म से समझाया गया है थैंक्टू